वैसे तो हमने बहुत सारे gaming कंट्रोलर रिव्यू किया चैनल पे, बट अभी थोड़े दिन पहले कॉस्मिक बाइट का कंट्रोलर रिव्यू किया था स्ट्रेटोस जीनॉन करके। वो कंट्रोलर हमारा बड़ा वर्सेटाइल था भाई, वो PC पे भी चल रहा था, PS4, PS5, Android सब पे। अब उसके कमेंट सेक्शन में मेरे को लोगों ने बोला कि भाई xbox के लिए कुछ मतलब करोगे नहीं करोगे या बस PS4, PS5। मैंने कहा भाई साहब बिल्कुल। तो पावर ए ब्रांड का एनहांस्ड वायर्ड कंट्रोलर मेरे को सजेस्ट किया था लोगों ने कमेंट सेक्शन में, और ये xbox Officially Licensed कंट्रोलर है वायर्ड वाला। तो उसको करते हैं रिव्यू आज और देखते हैं वैल्यू फॉर मनी है या नहीं। Thirty two to thirty five hundred का प्राइस चल रहा था और भाई इसके कलर्स एक तरफा कलर्स आते हैं उसके अंदर अलग अलग टाइप के। लिंक दे दूंगा वैसे डिस्क्रिप्शन में, चेकआउट कर लेना वीडियो के बाद। अभी खोल लेते हैं। तो यहाँ पे कुछ ऐसा बॉक्स मिल जाता है और ब्लू कलर मंगाया हमने भाई, ब्लू कलर ना बहुत ही अट्रैक्टिव लग रहा है भाई, क्या बिल्ड क्वालिटी है। एक कंट्रोलर आता है इसके अंदर, एक लंबी सी यूएसबी केबल मिल जाएगी और ये टाइप ए वाली है। एंड यहाँ पे एक हमारी यूजर मैनुअल मिल जाती है, बाकी और बॉक्स में कुछ नहीं है। तो भाई फाइनली ये आ जाता है हमारा कंट्रोलर और लुक बहुत प्यारी है, बहुत सुंदर लुक है। और मैंने ब्लू कलर ऑर्डर किया है और यहाँ पे हमारे को बिल्कुल सेम xbox स्टाइल वाला कंट्रोलर मिल जाता है। xbox का वायरलेस वाला है मेरे पास, जो xbox series S और एक्स के साथ आता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बिल्कुल सेम कंट्रोलर है, बस जो यहाँ पे डी पैड है इसमें प्लास्टिक का कुछ इस टाइप का डी पैड मिलता है, इसके अंदर मेटालिक डी पैड मिल जाता है हमारे को। और यहाँ पे हमारे को वॉल्यूम कंट्रोल भी मिलता है। यहाँ पे हम अपना हेडफोन लगाते हैं तो इसके अंदर लाइट जल जाती है और वो म्यूट अनम्यूट का इंडिकेशन देती है। एंड यहाँ से आप आवाज कम ज्यादा भी कर सकते हो। और यहाँ पे हमारे को माइक्रो यूएसबी का इनपुट मिलता है। पता नहीं क्यों टाइप सी होना चाहिए था जब xbox series S और एक्स के लिए है, क्योंकि ऑफिशियल कंट्रोलर में भी टाइप सी के लिए पोर्ट दिया हुआ है। और एक और बड़ा की हाईलाइट इसके अंदर हमारे को प्रोग्रामेबल बटन्स मिल जाते हैं दो। तो प्रोग्राम करने के लिए बहुत ईजी है, बटन को होल्ड करके रखना, ये फ्लैश मोड पे चला जाता है। उसके बाद हम कोई भी बटन असाइन कर सकते हैं इन दोनों में से। तो ये डिफरेंट गेम के हिसाब से कस्टमाइज आप कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आप कॉल ऑफ ड्यूटी खेल रहे हो तो कॉल ऑफ ड्यूटी में जो स्लिप मारने वाला बटन नहीं होता वो आप इस पर असाइन कर दो और फटाफट यहीं से ही, और समझ रहे हो ना, मतलब अपने गेम के हिसाब से कस्टमाइजेशन। ये कस्टमाइजेशन आपको ऑफिशियल कंट्रोलर में नहीं मिलती, ये इसके अंदर प्लस पॉइंट है। और ये जो हमारा कंट्रोलर है PC पे तो सपोर्ट करता ही है और xbox series S x को भी सपोर्ट करता है। एंड अगर आपके पास xbox One है और आप कंट्रोलर ढूंढ रहे हो उसके ऊपर भी ये सपोर्ट करता है। एंड सरप्राइजिंगली ये Android को भी सपोर्ट करता है। मैंने ओटीजी के थ्रू चला के देखा था, Android पे भी आप डेफिनेटली गेम्स खेल सकते हो जो कंट्रोलर सपोर्ट करते हैं, या फिर आप इम्यूलेटर वाली gaming करनी हो वो भी आप इससे कर सकते हो। और बात करते हैं बिल्ड एंड डिजाइन की, तो ऊपर से हमारे को रबराइज टेक्सचर में मिल जाता है। ऊपर वाला टेक्सचर यहाँ पे थोड़ा सा ग्रिपी टाइप का है एंड पीछे से प्लास्टिक है और प्लास्टिक के बाद ना पीछे यहाँ पे हमारे को कुछ डायमंड टाइप का टेक्सचर मिल जाएगा। एंड ओवरऑल जो इसकी फील है वो काफी मतलब सही है। और अगर मैं xbox वाले कंट्रोलर से कंपेयर करूँ तो इसका थोड़ा वेट ज्यादा है। इसके अंदर एक तो बैटरीज भी लग जाती है, इसके अंदर बैटरी नहीं है, वायर्ड है। बट बिल्ड क्वालिटी के मामले में मैं कहूंगा दोनों कंट्रोलर बिल्कुल सेम बिल्ड के साथ आते हैं। और बात आती है ट्रिगर्स की, तो इसके अंदर हमारे को प्रेशर सेंसिटिव ट्रिगर्स मिल जाते हैं। मैंने गेम पैड टेस्टर में चेक किया है, प्रॉपर प्रेशर सेंसिटिव है, टैपिंग वाला सीन नहीं है। जितना प्रेस करोगे उतनी ही इनपुट लेगा, मतलब आपका ट्रिगर आपके डिवाइस में। और जो इसके साथ केबल आती है, इस केबल की लेंथ थ्री मीटर्स है। तो अगर आप इसको अपने कंसोल पे यूज करते हो, टीवी पे जैसे गेम खेलते हैं ना दूर बैठ के आराम से बिल्कुल चौड़ में, तो वायर के साथ कोई दिक्कत नहीं है, काफी लंबी चौड़ी वायर है। तो देखो इस कंट्रोलर में एक्स्ट्रा तो इतना कुछ बताने लायक है नहीं, सीधा आप बात कर लेते हैं gaming experience की। तो मैंने इसको PC पे लगा के जी टी ए फाइव वगैरह खेल के देखी थी, बढ़िया experience हमारे को मिल रहा था और कोई दिक्कत नहीं आती, जस्ट प्लग एंड प्ले है किसी भी डिवाइस के साथ। मैंने android पे भी चला के देखा, android पे जैसे एसफॉल्ट वगैरह होगी या फिर कुछ इमुलेटर के गेम हो गए, उसमें भी इंस्टेंटली प्लग एंड प्ले वाला सीन था। और हाँ, android में वाइब्रेशन वर्क नहीं करी थी। इवन मैंने आज तक जितने कंट्रोलर टेस्ट किए android पे यूजुअली किसी की वाइब्रेशन वर्क करती नहीं है। एंड देन मेनली xbox, मेरे पास xbox series s है, उसके ऊपर मैंने ट्राई करके देखा, उसमें भी प्रॉपर प्लग एंड प्ले हो गया था। एंड ओवरऑल जो gaming का experience था एंड कंट्रोलर का जो अपना हैप्टिक फीडबैक, जो वाइब्रेशन है वो बढ़िया है। इसके अंदर दो रंबल मोटर्स हैं एंड एक अच्छा खासा प्रीमियम वाइब्रेशन फील होती है, मतलब ऐसे नहीं थोड़े जैसे चीप कंट्रोलर में होते हैं ना कि हाँ मजा नहीं आ रहा, इसके अंदर आएगा ऑब्वियसली भाई साढ़े तीन हजार रुपए भर रहे हो, मजा नहीं आएगा क्या। <laughs> तो यहीं पे बात कर लेते हैं कंक्लूजन की। तो अगर आपके पास xbox है, xbox और PC मतलब अगर दोनों है या सिर्फ xbox है तो तो डेफिनेटली आप इसको कंसिडर करो। अगर आप सिर्फ और सिर्फ एक PC प्लेयर हो तो इससे सस्ते में same feedback same build quality मिल जाएगी। मैंने काफी सारे कंट्रोलर रिव्यू किए मेरे चैनल पे, आप दूसरी वीडियो देख लेना। फॉर एग्जांपल कॉस्मिक वाइट का एरिस कंट्रोलर आप देख सकते हो, उसका फील एंड फीडबैक अच्छा है, काफी सस्ते मिल जाता है। स्ट्रेटो जीनोन आपका हो गया, रेड गियर प्रो हो गया, मतलब वो सस्ते में Windows पे चल जाते हैं और आपको मतलब फीचर्स लगभग सेम मिल जाते हैं। बाकी हाँ, अगर आपको xbox वाली लुक चाहिए, आपको सेटअप पे रखा हुआ चाहिए कि xbox का कंट्रोलर हो मेरे पास वायर्ड वाला थोड़े सस्ते में, वरना वायरलेस तो साढ़े पांच हजार का आता ही है, तो मैं कहूंगा तब आप Windows के लिए कंसिडर करना, वरना seriously Xbox series S X या xbox One है तो उसके लिए बढ़िया है, जिस प्राइस रेंज में आता कोई दिक्कत नहीं है। और बाकी आपके क्या थॉट्स हैं इस कंट्रोलर के बारे में मेरे को कमेंट सेक्शन में बता देना, और कौन सा कंट्रोलर यूज कर रहे हो या क्या आगे प्लान है, कोई सजेशन कोई क्वेरी यार भर दिया करो कमेंट सेक्शन, एल्गोरिथम में फुल बातचीत होनी चाहिए। एंड बस यही था आज की वीडियो में, पसंद आई वीडियो तो लाइक और पहली बार सब्सक्राइब, बेल आइकन बॉल। मिलता है नेक्स्ट वीडियो तक के लिए बाय।